सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चनल साधना गोल्ड को और पाएं वीडियोस सबसे पहले बेल आइकन डबाना ना भूले कि जिसके जीवन में गोविन्द की करप अप्राप्त हो जाती है या जो वेक्दी सत्कर्म करता है जो वेक्ती अच्छे काले करता है उसके उपर से समस्त दोश और श्राप सुतही मिट जाले हम भी तो श्रापित हैं ना हम सब भी तो श्रापित हैं सब भी विश्यों से गिरे हुए ये शरीर जो मिला है ये श्रापित ये मनुश्य शरीर कोई वो नहीं है ये भी श्रापित शरीर है देखो देवता जो उपर बैठे हैं सबसे उपर उनके उपर भी परम परम भी हैं लेकिन पांच मिनट की नहीं मालों के शिव बहुत समय तक शिव जो रहेगा और किनी कारणों से जब वो नीचे होगा तो वो और नीचे आएगा माल दीजे उनको इंद्र की पद्वी मिल गई बहुत ध्यान से समझेगा वो इंद्र अपने करमों को करता रहेगा करता रहेगा उसके कमर जब उसके कामों का जब हिसाब किताब थोड़ा बहुत तो उसको देवता बना दिया जाएगा कोई अगनी कोई वर्ण कोई ये कोई वो कोई वो फिर वो देवताओं के जब पुन्य करम होते तो वो गंधरव हो जाते है ठीक है उसके बाद कम होते चले जाएंगे तो एक पड़ाव मनश्य का भी आता है इन मनश्यों में भी अलग-अलग categories है जो सबसे पहला मनुश्य होता है सबसे पहला मनुश्य जब पैदा होता है तो वो आदिवासी चेत्र में और और जंगल में होगा उससे सटे हुए जगह पर पैदा होगा उसके बाद जो जंगल के बाहर रहते हैं उस जाती में पैदा होगा उसके बाद सेवा में पैदा होगा शूद्र में पैदा होगा उसके बाद वो अबग्रेड होगा तब जाकर वो वैश चत्री होगा और जब बहुत अबग्रेड हो जाएगा तो वो ब्रहमन शरीर मिलेगा यह दर्शन आता है लेकिन इन सब में भी अगर आपका हिसाब किता बनता जाएगा ये भी भोग लोगे फिर वापस में जाके आपको फिर जानवरों के रूप में रहना पड़ेगा ऐसे तमाम शरीर मिलते हैं और उन शरीरों का अपना क्रम चलता रहता है इनी की इस्तिती को 84 लाख में डाल दिया जाता है ब्रह्मांड भी 84 लाख है एक ब्रह्मांड का एक गणत 84 लाख का बैठता है और ऐसे कई 84 लाख के अलग-अलग पुंज है तो उन्होंने पूछा तो बताया कि जिस व्यक्ति के जीवन में ईश्वर से प्रेमें जो सत्कर्म करना चाहता है उसके उपर कोई कोई दिक्कत नहीं आती है झाल